महाभारत कालीन खांडव वन से रखा गया था गांव का नाम खांडा। खरखोदा के बरोना खेड़ा से करीब 1200-1300 के अंतराल में महाभारत कालीन खांडव वन में आकर बसे चार भाइयों में से तीसरे नंबर के भाई सबसे पहले यहाँ पर आकर बसे। इसके बाद यहाँ पर आबादी बढ़ती चली गई और विभिन्न एरिया से भी लोग आकर रहने लगे। खरखोदा के करीब चार किलोमीटर की दूरी पर स्थित खांडा गांव के नाम की उत्पत्ति महाभारत कालीन खांडव वन के नाम से बताई जा रही है। बताया जाता है कि महाभारत कालीन समय में पांडवों ने जो पांच गांव मांगे थे, उनमें एक गांव स्वर्णप्रथ था, जो नाम सुधरते सुधरते सोनीपत पड़ा। काफ़ी समय तक पूर्वज सोनीपत को सोनपत भी कहते आए हैं। उस दौरान खांडव वन स्वर्णप्रथ गांव का ही हिस्सा होता था। कहावत है कि पांडव भी यहाँ से गुजरे थे और कुछ दिनों तक इस खांडव वन में विश्राम भी किया था। यहाँ पर घने जंगल थे। धीरे धीरे बसासत होती गई और जंगल कम होते गए। यह खांडा गांव झरोट चौल का छोटा खांडा गांव का जनक भी बताया जाता है। बुजुर्गों का कहना है कि खांडव वन काफ़ी एरिया में फैला हुआ था। इस खांडव वन से श्रवण भी अपने माता पिता के साथ गुजरे थे और कुछ समय यहाँ पर विश्राम किया था, लेकिन इसका कोई प्रमाण फिलहाल नहीं है। इस गांव में करीब 80 वर्ष पहले तपस्वी नारायण महाराज हुए, जो अल्पवायु में ही वनों में चले गए, जिन्होंने खांडा व सिसाना गांव में नारायण आश्रमों की स्थापना की। खांडा गांव की आबादी अधिक होने के कारण यहाँ पर ग्रामीण पिछले काफ़ी समय से दो पंचायतों की मांग कर रहे हैं। आपको ये भी बता दें कि खांडा गांव में गुरुग्राम सेक्टरों में पेयजल पहुंचाने के लिए एनसीआर वाटर चैनल नहर के पानी को लेकर आरओ सिस्टम लगा हुआ है, जहां पर नहरी पानी को फिल्टराइज किया जाता है, जिसके बाद एनसीआर वाटर चैनल नहर के रास्ते भेजा जाता है। एरिया में यह पहली नहर है जो ज़मीन के नीचे गहराई में बनी हुई है। खांडा गांव से विधायक पदम सिंह दहिया हुए हैं, जो वर्ष 1999 से 2004 तक खरखुदा रोहट हलके के विधायक रहे, जो चौधरी देवीलाल व चौटाला पार्टी के बहुत अधिक विश्वसनीय रहे हैं। आज भी पदम सिंह दहिया का नाम शरीफ, ईमानदार व विश्वसनीय व्यक्तियों के रूप में आता है। आइए अब आपको हम खांडा गांव से जुड़े रोचक किस्सों के बारे में भी बताते हैं। पहला किस्सा बताया जाता है कि बंदावीर बहादुर बैरागी यहाँ पर करीब वर्ष 1906 से 1709 के बीच में आए और मुगलों से लड़ने के लिए उन्होंने यहाँ पर देश का पहला सेना मुख्यालय बनाया, जिसके बाद उन्होंने यहाँ पर सैनिक तैयार किए व मुगलों के साथ लड़ाई कर उन्हें हरा दिया और आगे बढ़ते चले गए। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने खांडा गांव में पहुंचकर बंदावीर बहादुर बैरागी की प्रतिमा का लोकार्पण किया व साथ लगते जोहड़ के जीर्णोद्धार के लिए करीब डेढ़ करोड़ की राशि भी मंजूर कराई थी। यही नहीं, सीएसआर कंपनियों के सहयोग से खांडा में मिलिट्री प्रिपेरेटरी इंस्टीट्यूट भी बनाने की घोषणा उन्होंने की थी। दूसरा किस्सा, जब जोहड़ बना था, जो जोहड़ देसी घी का तालाब बताया जाता है, गांव में भंडारा किया जा रहा था, जिसमें देसी घी की पूरी बनाई जा रही थी। विशाल भंडारे का जिम्मा एक बनिया ने लिया था, लेकिन अचानक से घी समाप्त हो गया तो वहां पर ग्रामीण परेशान हो गए।
ग्रामीणों ने बाबा जयराम ब्रह्मचारी से कहा कि बनिया के पास घी समाप्त हो गया है। उसी दौरान बाबा जयराम ने शिष्यों से कहा कि जो सामने जोहड़ है, वहाँ से जितने टिन देसी घी के चाहिए जोहड़ से भर लें और बाद में उनको वापस जोहड़ में डाल दें। पूरा जोहड़ घी का तालाब बन गया था और उस दौरान पाँच घी के टिन जोहड़ से निकाले गए थे और पूरियाँ बनाई गई थी। आज भी वह जोहड़ गाँव में प्रसिद्ध है। बाबा जयराम के नाम से खांडा व हरिद्वार में हर की पौड़ी के पास मंदिर स्थापित किए हुए हैं। तीसरा किस्सा, भाभी के नाम से बनवा दिया था स्कूल। करीब सौ वर्ष पहले गाँव में एक गरीब बनिया रहता था, लेकिन वह काम के लिए दिल्ली चला गया, जहाँ पर उनका खूब कारोबार बढ़ गया। जैसे ही कारोबार बढ़ा तो उसने अपने गाँव खांडा के उत्थान के लिए बेटियों की शिक्षा को ध्यान में रखते हुए अपनी भाभी के नाम से स्कूल बनवाया। आज भी उनका नाम गाँव में प्रसिद्ध है। चौथा किस्सा, सौ साल पहले ब्राह्मणों का ब्राह्मणों को करता था जनेऊ, चार लड्डू व एक एक रुपए का दान। गाँव में एक ऐसा सज्जन व्यक्ति भी हुआ है जो सौ वर्ष पहले जब लोगों के पास एक आना दो आना भी बड़ी मुश्किल से होता था, खांडा गाँव में ऐसे सज्जन थे जो प्रतिवर्ष गाँव के हर ब्राह्मण को एक एक जनेऊ, चार लड्डू व लाल रंग की पोटली में एक एक रुपए का दान करते थे। उस दौरान एक रुपया बहुत अधिक राशि होती थी, जिसका महत्व कोई बुजुर्ग ही सही बता सकता है। खांडा से ही पंडित दीपचंद सांघी हुए हैं, जो Haryana में विख्यात हुए। 1608 में ये इलाका कृष्ण भक्ति का केंद्र भी रहा है। खरखुदा व खांडा में महाभारत कालीन खांडव वन के हिस्से थे, जो धर्म प्रचार का बड़ा केंद्र रहा है। जहाँ पर खांडा में स्थल है, यहाँ पर पहले महंत की समाधि स्थल भी है। इस तरह के स्थलों में साधु संत रुकते थे। कुछ लोगों का मानना है कि स्वतंत्रता संग्राम मुगलों के खिलाफ 1709 में ही बंदा वीर बहादुर बैरागी द्वारा ही शुरू हुआ चुका था। इस एरिया के लोगों ने इसमें हिस्सा भी लिया था, जिन्होंने खरखुदा रियासत को भी तोड़ दिया था। उन्होंने यहाँ पर भारत का पहला सेना मुख्यालय बनाया था, यहाँ पर सेना की तैयारी की थी। आइए बात करते हैं गांव निवासी पंडित ईश्वर सिंह से, उनका इस विषय में क्या कहना है।
हाँ, देवाला प्रसाद था घीसाराम का लड़का, बड़ा लड़का, और उसने जो ये स्कूल गरीबी भी था, उड़े पहाड़ के अंदर दुकान करी है और उड़े व्यापार करे है ना, उसमें जो ये काम हो गया। फिर उन्होंने सोचा मैं गांव में भी मैं थोड़ा कुछ अपना करूँ। उन्होंने फिर साढ़े दस रुपये लाए स्कूल बना, जमीन मांग के ने बनाया। ये भी स्कूल जो लड़कियों के लिए चलता उसने तपना चाहा वो अड़े तपया तो ना ना नट गया भाई, नहीं नहीं आड़ की को तपा दल जा तुम लड़की हुआ हमारा पाप चढ़ेगा। बोला नहीं मैं तपूंगा। फिर उन्होंने गोसे इकट्ठे करे, जब वो बठला जब उसमें तपया हो। फिर बोला मैं भंडारा करूँगा। बोला भंडारा क्या करेगा, ये जो है पीछा नहीं क्या तो करा भंडारा। बोला मैं भंडारा करूँगा। और उसमें फिर भंडारा करा नाना गाल दिया गुफा जो मैं जाओ जाओ देख का आओ। और देखने का जब तपाया नहीं, फिर दूसरा फिर गाल लिया लुटिया लिया। जब उसने ठंडी भरी पाई सपिया की, तो वो नाना जो है फिर बोला जी तेरा की चीज़ है। फिर घी खत्म हो गया।
कारीगर कहने लगे भाई घी खत्म हो गया महाराज जी, ये क्या करें? बोला जोड़ पर घी ले लो और इसका उल्टा दे दियो। फिर उसमें पूरी पानी पूरी तारी और बगैर खबर खबर के महाराज जी उड़े दुकान पर दिखा शक्कर चावल का भंडारा हो गया, शक्कर चावल उड़े सीठाएंगे। बोले जरा नहीं भेजे, जरा मुड़े बैठे हरा गए दोनों उड़े जरा मुड़े जरा दिखा राड़ा जरा दिखा जब भी उन्होंने भंडारा करा।
खांडा गांव का इतिहास अत्यंत प्राचीन और गौरवमयी है। महाभारत कालीन खांडव वन से इसका नाम खांडा पड़ा। खांडव वन खरखोदा से मेरठ तक और दिल्ली तक फैला हुआ था। स्वतंत्रता संग्राम में भी खांडा का योगदान बहुत महत्वपूर्ण है। माना जाता है कि मुगलों के खिलाफ स्वतंत्रता की पहली लड़ाई बंदा बैरागी के नेतृत्व में खांडा से ही लड़ी गई। सिखों के लिए भी यह गांव बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि गुरु गोविंद सिंह जी की पत्नी माता साहिब कौर भी इस गांव में आई थी। लोक संगीत की धारा भी खांडा से होकर बहती है। पंडित दीपचंद बहुत बड़े सांगी थे जो इसी गांव के रहने वाले थे। कृष्ण भक्ति में खांडा का निर्मोही अखाड़ा मठ अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका में रहा है। निर्मोही अखाड़ा मठ की स्थापना 1608 में महान संत किशोर दास जी ने की थी और यह मठ आज भी निर्मोही अखाड़े के सभी मठों में सबसे ज़्यादा महत्व रखता है।